तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि real cricket 24 गेम के अंदर न्यू अपडेट आने के बाद बहुत से बंदे ऐसे हैं जो real cricket 24 गेम में विकेट नहीं ले पाते बॉलिंग के दौरान। तो आज के इस वीडियो के अंदर यहाँ पे आप सभी को बताने वाला हूँ कि जितने आसानी से आप लोग अपने real cricket 24 गेम के अंदर चौके छक्कों की बारिश करते हो ना, उससे कई ज़्यादा आसान है अपने real cricket 24 गेम के अंदर बॉलिंग के दौरान विकेट चटकाना। क्योंकि दोस्तों real cricket 24 गेम के अंदर कुछ ऐसे बटन्स, कुछ ऐसी सेटिंग है जिसे अगर आप बॉलिंग के दौरान यूज नहीं करते, और आप लोगों को बता दूं कि बॉलिंग के दौरान कुछ ऐसी खुफिया लाइन लेंथ है जिसका अगर आप उपयोग नहीं करते तो आप चाहे जितने भी real cricket 24 गेम के अंदर बॉलिंग कर लो, चाहे जितने भी गेंद फेंक लो, आपको एक भी विकेट नहीं मिलेगा जब तक आप उनका उपयोग नहीं करोगे। तो कुछ ऐसी कौन सी सेटिंग है, क्या ट्रिक है, सब कुछ यहाँ पे आप सभी को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, जिससे आप हर बॉल पर बहुत ही आसानी से बैक टू बैक विकेट ले सकते हो दोस्तों। और इस साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को एक प्रीसेट कोड भी दूंगा जिसे आप उपयोग में ला करके अपने real cricket 24 गेम के अंदर अप्लाई करके चौकों चौके की बरसात और हर बॉल पर बहुत ही आसानी से विकेट टू विकेट भी ले पाओगे बहुत ही ईजी तरीके से। तो दोस्तों वो कौन सी खुफिया लाइन लेंथ है, कौन सी सेटिंग्स को अप्लाई करना है बॉलिंग के दौरान, सब कुछ यहाँ पर आप सभी को इस वीडियो के अंदर यहाँ पे बताने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारी यह वीडियो आप सभी को पसंद आती है तो बस अपने छोटे से काम कर लेना कि इस वीडियो पे एक लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन दिखेगा उसको भी दबा करके ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है लगातार मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते आप सभी को बताते हैं कैसे आप लोग अपने real cricket 24 गेम के अंदर बॉलिंग के दौरान विकेट टू विकेट हर बॉल पर चटका सकते हो बहुत ही आसानी से।
तो देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं real cricket 24 गेम के अंदर बैक टू बैक अगर आपको विकेट लेना है ना तो सबसे पहले आपको यह जरूर ख्याल रखना है कि आपको फास्ट बॉलर के साथ बॉलिंग नहीं करनी है। आपको ज़्यादातर दोस्तों विकेट अगर चाहिए तो स्पिनर के साथ ही बॉलिंग करनी है अपने RC 24 गेम के अंदर बॉलिंग के दौरान। वहीं जब भी आप अपने RC 24 गेम के अंदर बॉलिंग करने के लिए जाओ तो आपको यहाँ पे एक ख्याल और रखना है कि अगर आप ये सोचते हो कि हम डायरेक्ट जा करके विकेट टू विकेट में ही डायरेक्ट अपनी बॉल को मार दें तो ऐसा करना ज़्यादा काफ़ी मुश्किल है दोस्तों। मैं आप सभी को यहाँ पे बताऊंगा कि आप लोग बहुत ही ईजी तरीके से किस तरह से अपने इस RC 24 गेम के अंदर कैच आउट आप लोग बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके से करा सकते हो। बस आपको थोड़ा सा ट्रिक पता होनी चाहिए बॉलिंग के दौरान आपको क्या करना है। चलो मैं आप सभी को सब कुछ यहाँ पे बताता हूँ जिससे आप लोग अपने इस RC 24 गेम के अंदर हर बॉल पर back to back catch out करा सकते हो दोस्तों।
तो देखो दोस्तों जब भी यहाँ पर आप स्पिनर के साथ बॉलिंग करने के लिए जाओगे ना तो यहाँ पे सबसे पहला खास आपको ख्याल क्या रखना है मैं आप सभी को बताता हूँ। यहाँ पे सबसे पहला आपको खास यह ख्याल रखना है कि आपको जो लाइन लेंथ है वो कहाँ पे रखनी है मैं आपको बताता हूँ। अगर आप वहाँ पे बैक टू बैक यहाँ पर गेंदबाजी करते हैं तो आपको 100% यहाँ पे विकेट
मिलेगा दोस्तों। तो जब भी यहाँ पे आप लोग स्पिनर के साथ बॉलिंग करने के लिए जाओगे तो यहाँ पे सबसे पहले आप सभी को लेफ्ट हैंड साइड में देखोगे आपको एक गोले का बटन देखने को मिलता है। आपको वहाँ से इस गेंद को कहाँ पे टप्पा खिलानी है, कहाँ पे यह गेंद गिरेगी, यह आपको डिसाइड तुरंत यहाँ पे करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर इस गेंद को यहाँ पे टप्पा खिलाऊंगा ताकि मैं यहाँ पर बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से दोस्तों कैच आउट करा सकूं। तो मैं यहाँ पर ये गुड लाइन लेंथ है तो मैं यहाँ पे रखूंगा इस गेंद को। और अब इसके बाद दोस्तों यह पूछेगा कि आप इस गेंद को किस तरफ टर्न कराना चाहते हो, यानी कि गेंद पड़ने के बाद किस तरफ मूव करेगी, किस तरफ घूमेगी, या आपको डिसाइड अब यहाँ पे करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इस गेंद को यहाँ पर सिंपली ऑफ स्पिन कराऊंगा, यानी कि गेंद पड़ने के बाद थोड़ा सा लेफ्ट हैंड साइड की तरफ यह गेंद मूव करेगी, घूमेगी, जिसके बाद मुझे यहाँ पर सिंपल तरीके से विकेट मिल सकता है कैच आउट करा करके। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को कई ऑप्शन मिलते हैं, off spin, top spin, carrom ball, यहाँ पर यानी कि कई सारे ऑप्शन आप सभी को देखने को मिलते हैं। लेकिन मैं इस कंडीशन के हिसाब से आप सभी को बता दूं ऑफ स्पिन कराऊंगा। तो मैं सिंपली यहाँ पे क्या करता हूँ, ऑफ स्पिन पर करता हूँ सिंपली क्लिक एंड उसके बाद अब यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी मैटर वो करता है कि आप अपनी गेंद की जो स्पीड है वो कितना रखना चाहते हो। आपको मैं बता दूँ जब भी आप गेंदबाजी करने के लिए जा रहे हो, गेंद फेंक रहे हो, तो आपको हमेशा स्पीड को कम से कम ही जितना आप रख सको उतना ही रखो। आप हरी पट्टी या फिर पीली पट्टी पर गेंद रहे तभी आपको यहाँ पर अपना जो गेंद है वो फेंकना है, वो रिलीज करना है। दोस्तों आप अगर ज़्यादा हाई क्वालिटी में जाते हो, ज़्यादा रेड पे अगर चले जाते हो तो आपको पता है कि आपकी जो गेंद है वो यहाँ पर नो बॉल भी हो जाती है, ये तो आपको मालूम ही होगा। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि आप ज़्यादातर गेंद को स्लो ही रखना है आपको गेंदबाजी करते समय। तो चलो दोस्तों मैंने यहाँ पर सब कुछ सेट कर लिया है एंड उसके बाद मैं यहाँ पर सिंपली अपनी गेंद को फेंकता हूँ और कैच आउट कराने की कोशिश करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपनी गेंद को फेंका एंड उसके बाद आप देख सकते हो दोस्तों लाइव प्रूफ के साथ कैच उठ चुका है और हमारा जो फील्डर है वो कैच लेकर जश्न मनाता हुआ नजर आ रहा है।
तो देखा दोस्तों आपने मैंने किस तरह से आप लोगों को लाइव प्रूफ के साथ पूरी लाइन लेंथ और कौन-कौन सी सेटिंग पर क्लिक करना होता है गेंदबाजी करते समय, सब कुछ यहाँ पर आप सभी को इस वीडियो के अंदर लाइव प्रूफ के साथ विकेट लेकर भी दिखाया। तो आप भी इस तरह से बहुत ईजी तरीके से ले सकते हो बैक टू बैक विकेट को।
लेकिन दोस्तों जैसे कि आपने देखा जो प्रोसेस हमने अप्लाई किया उसमें राइट हैंडेड का बैट्समैन था, लेकिन दोस्तों आपके कंडीशन में अगर लेफ्ट हैंड का बैट्समैन भी आपके सामने बैटिंग करने के लिए आता है तो आप सेम लाइन लेंथ को वहाँ पे उस लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन के लिए भी सेम लाइन लेंथ को अप्लाई करना है और सेम प्रोसेस को फॉलो करना है। तो आप लोग 100% बैक टू बैक अपने RC 24 game के अंदर बहुत ईजी तरीके से ले पाओगे। और इस साथ ही साथ दोस्तों मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगा कि आप लोग जब भी गेंदबाजी करो तो आप लोग अपने उस कंडीशन के हिसाब से अपनी जो फील्डिंग है वो भी आपको अच्छे से सेट कर लेनी है, ताकि अगर आपका जो बंदा है वो कैच उठाता है, यानी कि आपका जो बॉलर है वो कैच उठवाता है आपके उस बैट्समैन से, तो आपका जो कैच भी है वो लेने वाला वो प्लेयर मौजूद रहना चाहिए उस कंडीशन में, तभी आप वहाँ पे इजी तरीके से विकेट टू विकेट ले सकते हो दोस्तों।
तो चलो दोस्तों, अब मैं फाइनली यहाँ पर आप सभी को वो प्रीसेट कोड भी दे देता हूँ जिसे आप अप्लाई करके अपने गेम के अंदर बहुत ही ईजी तरीके से हर बाल पर विकेट टू विकेट ले सकते हो और चौकों छक्कों की बरसात भी बैटिंग के दौरान कर सकते हो दोस्तों।
तो दोस्तों अपने RC24 game का प्रीसेट कोड पाने के लिए यहाँ पे सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि आपको अपने स्मार्टफोन का क्रोम ब्राउजर यहाँ पर ओपन कर लेना है एंड उसके बाद यहाँ पर उसके सर्च बार में आपको टाइप करना है न्यूज़ की दुनिया डॉट इन। ओके, आपको यहाँ पे इस तरह से न्यूज़ की दुनिया डॉट इन टाइप करके सर्च आउट जैसे ही करते हो ना तो आप सबके सामने यहाँ पर इस तरह की जो वेबसाइट वो आपके सामने खुलकर आ जाएगी। तो आपको करना क्या है, सिंपली स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की साइड में आपको चलना है, ठीक। अब जैसे यहाँ पे आप नीचे की साइड में जाते हो ना तो यहाँ पे आप सभी को सर्च पोस्ट का एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा नीचे की साइड में, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे नीचे की साइड में सर्च पोस्ट वाले इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है free fire. Okay, free fire type करके आपको सिंपली यहाँ पे सर्च करना है इस वेबसाइट के अंदर। अब सर्च करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करते हुए थोड़ा सा नीचे की साइड में आपको चलना है, ठीक। अब जैसे यहाँ पे आप लोग नीचे की साइड में जाते हो ना तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है प्रीवियस का, ठीक है। आपको सिंपली क्या करना है, इस प्रीवियस वाले ऑप्शन पर यहाँ पे क्लिक आउट कर देना है। जैसे क्लिक करते हो उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करते हुए थोड़ा सा नीचे के साइड में जाना है एंड यहाँ पे ये वाला जो आर्टिकल आप सभी को देखने को मिल रहा है, गरेना फ्री फायर में मुफ्त डायमंड किस तरह से पाए जा सकते हैं अभी जाने। आपको सिंपली करना है, सिंपली इस पर क्लिक आउट कर देना है आपको, ठीक है। अब जैसे दोस्तों यहाँ पे आप लोग क्या करते हो, इस पर क्लिक आउट करते हो ना तो आप सभी के सामने इस तरह का जो इंटरफेस है वो देखने को मिल जाएगा। तो आपको करना है क्या, सिंपली आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पे नीचे की साइड में जाना है। अब जैसे नीचे जाते हो ना तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली आपको ये आपका मिल जाएगा आपके अपने RC24 game का प्रीसेट कोड। आपको सिंपली करना क्या है, इस पर आपको क्लिक आउट करके इस पूरे कोड को सिंपली दोस्तों यहाँ पर इसे कॉपी करना है, ठीक। आपको सिंपली यहाँ पर इस तरह से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको सिंपली अपना जो RC24 game है दोस्तों उसे यहाँ पे ओपन कर लेना है।
और अब अपने RC24 game को ओपन करने के बाद दोस्तों आप सभी को सिंपली यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक आउट करना है एंड उसके बाद यहाँ पर अपने शॉर्ट मैप वाले इस ऑप्शन पर आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप सभी देखोगे यहाँ पे आपको क्लाउड का एक ऑप्शन मिलता है नीचे के साइड में। आपको सिंपली करना है क्लाउड वाले इस ऑप्शन पर क्लिक आउट करना है एंड उसके बाद यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड के नीचे के साइड में यहाँ पर आप देखोगे सर्च प्रीसेट का ऑप्शन मिलता है, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक आउट कर देना। एंड अब दोस्तों यहाँ पर हमने जो उस वेबसाइट के अंदर से वहाँ से उस कोड को कॉपी किया था उस कोड को हम लोग सिंपली यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे सर्च वाले इस ऑप्शन पर यहाँ पे क्लिक आउट करके प्रीसेट वन या प्रीसेट टू पर क्लिक करके आप लोग इस कोड को यहाँ पे इस तरह से सेट कर लेना। तो इस तरह से आप लोग अपने इस real cricket 24 गेम के अंदर इस प्रीसेट को यूज करके बहुत ही आसानी से अपने RC24 game के अंदर बैक टू बैक विकेट और चौकों छक्कों की बारिश बैटिंग के दौरान कर सकते हो। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को हमारी यह वीडियो काफ़ी पसंद आएगी। वीडियो पसंद को लाइक कर देना एंड चैनल पर बार आए तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन दिखेगा उसको भी दबा करके ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है वो लगातार मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर से किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।